अगर आपने जो है नए Pan card के लिए अप्लाई किया है ऑनलाइन खुद से या फिर सीएससी सेंटर जाकर या फिर जो है साइबर कैफे में जाकर उनसे अप्लाई karwaya है नया Pan card, या फिर जो है Pan cardcorrection के लिए आपने रिक्वेस्ट सबमिट करी है ऑनलाइन खुद से करी हो या फिर जो है सीएससी सेंटर से करवाई हो या फिर जो है साइबर कैफे से करवाई हो, तो अब आप कैसे पता कर सकते हो कि जो Pan card की आपने रिक्वेस्ट सबमिट करी है नए Pan card बनाने के लिए या फिर जो है Pan cardcorrection के लिए, तो उसका स्टेटस क्या है, घर पर कब तक आएगा, Pan card की जो एप्लीकेशन है वो जो है अप्रूव हुई है या फिर नहीं हुई, कैसे आप पता कर सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, mobile se आप जो पता कर सकते हो। तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है आप सभी के लिए, इसी बात पे एक लाइक तो बनता है और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने mobile में कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, और आपको जो है सर्च करना है Pan card status. जब सर्च करेंगे तो यहाँ पर tin dot tin dot N S D L dot com की वेबसाइट ये आ जाएगी, तो इसको जो है ओपन कर लेना है। बाकी इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जैसे उस लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने जो ये पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए track your PAN ten application status, और यहाँ पर जो है बता रखा है कि एप्लीकेशन टाइप आपको सेलेक्ट करना है और एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको मेंशन करना है। Please select type of application. अब यहाँ पर इधर देखेंगे, मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, इधर देखेंगे तो यहाँ पर जो सेलेक्ट का जो ऑप्शन है ना, ये जो सेलेक्ट का ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस करना है। तो जैसे इस पर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको पैन न्यू चेंज रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन है ये आपको सेलेक्ट करना है। ये जब सेलेक्ट कर लें उसके बाद यहाँ पर आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर मेंशन करना है और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर आपको मेंशन करना है। कैप्चा कोड समझ में नहीं आता तो यहाँ पर रिफ्रेश का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो नया कैप्चा कोड आ जाएगा। देखिए मैं रिफ्रेश पर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हो नया कैप्चा कोड आ गया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर मेंशन कर देता हूँ, 15 डिजिट का रहता है, और यहाँ पर जो है ये कैप्चा कोड मैं मेंशन करके सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल मेंशन कर दी, देख सकते हो। अब जो है मैं सबमिट कर देता हूँ और जैसे सबमिट पर प्रेस करेंगे जो स्टेटस है वो दिखा देगा। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आ गया एक्नॉलेजमेंट नंबर, यहाँ पर दिखा दिया, PAN number, permanent account number यहाँ पर दिखा दिया, नेम यहाँ पर दिखा दिया, कैटेगरी यहाँ पर इंडिविजुअल और यहाँ पर स्टेटस यहाँ पर दिखा दिया। अब इसको जो है मैं जूम करके भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं इसको जूम कर लेता हूँ और यहाँ पर जूम किया तो यहाँ पर क्या दिखा रहा है स्टेटस, यहाँ पर देख सकते हो एक्नॉलेजमेंट नंबर ये है, ये रहा Pan card नंबर, ये नाम और ये इंडिविजुअल। और यहाँ पर स्टेटस में देख सकते हो your PAN card has been dispatch, जो भी स्टेटस रहेगा अंडर प्रोसेस रहेगा या फिर डिस्पैच हो जाएगा या फिर डिलीवर हो जाएगा, सारा यहाँ पर दिखा देगा। तो इनका क्या आ रहा है कि आपका जो Pan card वो डिस्पैच कर दिया गया है 15 मई 2023 को बाई स्पीड पोस्ट, और यहाँ पर बिल नंबर भी दे रखा है। इसके माध्यम से आप ट्रैक भी कर सकते हो कि जो आपका स्पीड पोस्ट आ रहा है वो कहाँ तक पहुंचा है, कब तक आपके घर पर आ जाएगा।
और यहाँ पर बताया कि स्पीड पोस्ट कर दिया गया है जो आपका कम्युनिकेशन एड्रेस था उस पर, और यहाँ पर जो है Pan card जो है डिलीवर हो जाएगा आपके घर पर। तो इस तरह से आप जो स्टेटस पता कर सकते हो। यहाँ पर जो भी आपके Pan card का स्टेटस रहेगा, एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई है, अंडर प्रोसेस है या डिस्पैच है, वो यहाँ पर दिखा देगा। तो इस तरह से आप जो अपना Pan card का जो स्टेटस है वो आप पता कर सकते हो किसी का भी Pan card का, अगर आपके पास एक्नॉलेजमेंट नंबर है तो। आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।